नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बैक टू स्कूल पर। दोस्तों ईवीएस का कोर्स चल रहा था और पांच बड़े चैप्टर्स को हम डिस्कस कर चुके हैं। आज की वीडियो एक स्पेशल वीडियो है। इसमें हम पर्यावरण, जो आपके सब्जेक्ट का ही नाम है, इसको, इस चैप्टर को मुझे पहले ही डिस्कस कर लेना चाह, कर लेना चाहिए था, लेकिन कुछ जो थीम है, जो बड़े टॉपिक हैं, मैं उनको पहले डिस्कस कर रहा था। आज हम एनवायरनमेंट पर चर्चा करेंगे। कोशिश करूंगा आपको समझाने की कि एनवायरनमेंट क्या है, क्या इसके क्षेत्र हैं, सभी क्षेत्रों पर थोड़ी थोड़ी से हम प्रकाश डालेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको इस चैप्टर से भी करवाऊंगा। तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए, सभी साथियों को जोड़ लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, ये हमारा दूसरा चैनल है सरकारी अध्यापक। आप लोग जब सरकारी अध्यापक सर्च करेंगे तो आपके सामने चैनल आ जाएगा। आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना है। इसके यहां पर आप देख सकते हैं मैथ्स पेडागोजी का कोर्स कंप्लीट होने वाला है। इसके बाद हम वहां पर बाल विकास की और हिंदी और ईवीएस PEDAGOGY की प्रैक्टिस शुरू करने वाले हैं। तो आप जल्दी से जाइए, सरकारी अध्यापक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, ये मेरे पीडीएफ नोट्स हैं, मैंने खुद तैयार करे हैं। इन नोट्स की खास बात यह है कि जहां पर डायग्राम बनाने की बात है, मैंने डायग्राम बनाए हैं और सारी चीजों को मैंने एक्सप्लेन भी किया है। इसकी सबसे बड़ी खास बात मैं आपको बता देता हूं, अगर आप इसमें कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हैं और वो चैप्टर में आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, नहीं आता है, तो उसी चैप्टर में एक वीडियो का लिंक भी दिया है। चैप्टर पर जाइए, वीडियो के लिंक पर क्लिक करके उस चैप्टर का आप वीडियो भी देख सकते हैं। तो इससे आपको बाल विकास और बेहतर हो जाएगी। यहां से आप पढ़ लीजिए, आपके 25 नंबर आराम से आएंगे, है ना। और बिल्कुल एक छोटी सी मैंने फीस रखी है जिसके, जिससे इन नोट्स की थोड़ी सी वैल्यू बनी रहे, क्योंकि फ्री की चीज़ की कोई वैल्यू नहीं होती है, है ना। आप छोटा सा अमाउंट है, केवल हंड्रेड रुपी है, आप लोग पेमेंट कर दोगे तो बिल्कुल आराम से आप उसको पूरा पढ़ोगे, है ना। और उसमें वीडियोस भी हैं तो आपको समझ में आएगा। यही मेरा पेटीएम है, यही गूगल पे फोन पे नंबर है। आपको करके इसी नंबर पर व्हाट्सएप जो स्क्रीनशॉट है वो इसी नंबर पर आपको व्हाट्सएप कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम सबसे पहले पर्यावरण को जानने की कोशिश करेंगे। चलिए देखिए, पर्यावरण जो शब्द है वो इंग्लिश के एनवायरनमेंट से निकला है, है ना। और जो एनवायरनमेंट है, ये जो पर्यावरण है, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक परि और एक आवरण। ये जो परि है इसका मतलब होता है चारों ओर, हमारे चारों ओर। आवरण का मतलब होता है कोई भी चीज जैसे घिरा हुआ होता है ना, जैसे कोई भी चीज हमें घेरे हुए है, तो चारों ओर से जो चीज हमें घेरे हुए है इसका मतलब होता है पर्यावरण। अब पर्यावरण की परिभाषा क्या होती है, देखिए, मनुष्य के चारों ओर का क्षेत्र जो उसे चारों तरफ से घेरे हुए है, और उसके जीवन को प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है, उसी को हम पर्यावरण कहते हैं। यानी कि हमारे आसपास का क्षेत्र जो हमें घेरे हुए है, हमारे आसपास का सारा क्षेत्र, और जो हमें प्रभावित भी कर रहा है, जैसे हवा है, पानी है, जल है, मिट्टी है, सारी चीजें क्या हैं, हमें प्रभावित कर रही हैं, चाहे प्रत्यक्ष रूप से करें चाहे अप्रत्यक्ष रूप से, इसी सबको हम पर्यावरण कहते हैं। रॉस के अनुसार एक परिभाषा है छोटी सी, इसको भी याद कर लीजिएगा। पर्यावरण वह बाह्य शक्ति है जो मानव को प्रभावित करती है। क्या है डेफिनेशन? पर्यावरण वह बाह्य शक्ति है जो मानव को प्रभावित करती है, है ना। तो इसको भी आप याद कर लीजिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसके क्षेत्रों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। पर्यावरण के कुछ क्षेत्र हैं, इसमें हम स्थलमंडल के बारे में पढ़ते हैं, जहां पर हम निवास करते हैं स्थलमंडल। इसमें पूरा हम वायुमंडल के बारे में पढ़ते हैं, इसमें हम जलमंडल के बारे में पढ़ते हैं, इसमें हम जैव मंडल के बारे में पढ़ते हैं। तो अभी मैं आपको एक एक करके छोटा छोटा सा ओवरव्यू दूंगा और इन्हीं के अंदर अंदर सारे जो नेक्स्ट टॉपिक आएंगे वो सारे इन्हीं इन्हीं के अंदर होते हैं, है ना। जलमंडल के अंदर बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, वायुमंडल के अंदर सारी वायुमंडल की परतों को पढ़ेंगे, स्थलमंडल पर बहुत सारी चीजों को पढ़ेंगे, जैव मंडल के बारे में पढ़ेंगे, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं, एक एक करके इनको समझ लेते हैं। स्थलमंडल क्या होता है? तो देखिए स्थलमंडल आपको पता है, यानी कि स्थल, स्थल यानी कि जमीन, तो पृथ्वी की ठोस ऊपरी परत या फिर इसको परपटी भी कह सकते हैं, उसको हम स्थलमंडल कहते हैं। पृथ्वी की ऊपरी जो परत है जिस पर हम रहते हैं उसको क्या बोलते हैं? स्थल मंडल कहते हैं। लगभग एक तिहाई भाग स्थल मंडल में है पृथ्वी का, और इस मंडल में शैल एवं खनिज पाए जाते हैं। यहां पर शैल होगा, चट्टानों वाला शैल है ना, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, शैल होगा, शैल चट्टाने, जो शैल चट्टाने होते हैं, और खनिज पाए जाते हैं। इस मंडल में पर्वत, पठार और मैदान भी पाए जाते हैं, है ना। तो जैसे हम ईवीएस का कोर्स आगे बढ़ेगा तो पर्वतों के बारे में पढ़ेंगे, पठार मैदानों के बारे में पढ़ेंगे, है ना, खनिजों के बारे में पढ़ेंगे, है ना। इसकी जो मोटाई है वो लगभग 50 किलोमीटर तक मानी जाती है। स्थल मंडल की मोटाई कितनी मानी जाती है? 50 किलोमीटर तक, है ना। तो ये है छोटा सा ओवरव्यू स्थल मंडल के बारे में। अब चलते हैं जलमंडल की ओर। जलमंडल में पृथ्वी पर पाए जाने वाला जो जल का क्षेत्र है पूरा, उसको जलमंडल कहते हैं, है ना। जिस क्षेत्र पर जल पाया जाता है उसको जलमंडल कहते हैं। दो तिहाई भाग को घेरे हुए है जलमंडल, आपको पता है। कौन कौन सी चीजें आती हैं जलमंडल में? महासागर, नदियां, झील, तालाब, ये सारी चीजें किसमें आती हैं? जलमंडल में, है ना। तो नदियों के बारे में, महासागरों के बारे में, झील और तालाबों के बारे में भी हम आगे पढ़ने वाले हैं। वायुमंडल, तो पृथ्वी के चारों ओर जो हवा का आवरण है, वायु का आवरण है, उसको वा, उसको वायुमंडल कहते हैं। इसमें कई तरह की गैस पाई जाती हैं, जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि। बहुत सारी गैसें होती हैं वायुमंडल में, आपको पता है।
इसमें धूल के कण और जलवाष्प भी पाया जाता है, ये भी आप याद रखेंगे। यह मंडल सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करता है, उसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में। यह मंडल मौसम और जलवायु में परिवर्तन लाता है, जो भी मौसम जलवायु है उसमें परिवर्तन लाने का काम किसका है? वायुमंडल का, है ना। तो ये छोटा सा ओवरव्यू है वायुमंडल के बारे में। अब जैव मंडल के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए, जो मतलब जैव मंडल एक संकीर्ण क्षेत्र होता है जिसमें स्थल भी आता है, जल भी आती है और वायु भी आती है। ये सारी चीजें जल, स्थल और वायु, ये सब मिलकर जीवन को अनुकूल बनाने के लिए जिस क्षेत्र का निर्माण करते हैं उसी को हम जैव मंडल कहते हैं। जैसे हम रहते हैं, जैसे मान लीजिए कोई भी तालाब का क्षेत्र है, तालाब है, उसके आसपास घर भी हैं और हवा पानी सारी चीजें हैं, तो एक जैव मंडल हो गया, क्योंकि यहाँ पर स्थल, जल, वायु सारी चीजें मिलकर रहने के लिए अनुकूल परिस्थितियां पैदा कर देती हैं, उसी छोटे से क्षेत्र को हम जलमंडल कहते हैं, है ना। यह जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां प्रदान करता है, तो वही बात है यहाँ पर, है ना। तो आपको जलमंडल भी समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। और मैंने आपको बताया था कि हर जब हम हर चैप्टर पढ़ेंगे उस चैप्टर से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं, है ना। और आपके राज्यों के टेट परीक्षाओं के लिए तो वरदान साबित होंगे ये सारी चीजें। देखिए, पहला जो फैक्ट है हमारा वो है भोपाल गैस त्रासदी का। भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, आपको पता है 1984 में, उन्नीस सौ चौरासी में ये त्रासदी हुई थी। इसमें गैस का रिसाव हो गया था मिथाइल आइसोसाइनेट, है ना। और इसमें आपको पता हो 5000 से भी ज्यादा लोग प्रभावित हुए थे इसमें, है ना, भोपाल गैस त्रासदी में। याद रखेंगे उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। कौन सी गैस का रिसाव हो गया था? मिथाइल आइसोसाइनेट। ये आपके यूपी टेट वगैरह में बहुत ज्यादा पूछा जाता है। जल प्रदूषण मापन किया जाता है, जो जल प्रदूषण है उसका मापन किससे करते हैं? तो BOD, biochemical oxygen oxygen demand, biochemical oxygen demand, है ना। तो बीओडी से याद रखेंगे, इसकी फुल फॉर्म भी आप याद रखेंगे। जल प्रदूषण को मापा जाता है बीओडी के द्वारा, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। कुछ पुरस्कार दिए जाते हैं पर्यावरण के क्षेत्र में, तो दो तीन पुरस्कार हैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूं, ये भी पूछे जाते हैं। जैसे पर्यावरण प्रतिरक्षा, पर्यावरण की रक्षा के लिए एक ग्लोबल 500 पुरस्कार दिया जाता है, है ना। जैसे ग्लोबल टीचर अवार्ड दिया गया है ना महाराष्ट्र के एक शिक्षक को, आपको पता है उनका नाम बताना नीचे कमेंट सेक्शन में, है ना। आपको पता होना चाहिए, करंट अफेयर के लिहाज से वो बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे इस प्रोफेशन में टीचिंग के क्षेत्र में वो एक सभी के आइकन होनी चाहिए, है ना। तो महाराष्ट्र के एक टीचर हैं जिनका नाम आपको बताना है, ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला है उनको, है ना, कमेंट सेक्शन में बताना। ऐसे ही ग्लोबल 500 पुरस्कार, ग्लोबल 500 पुरस्कार दिया जाता है पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए।
राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार, ये भी स्वच्छ प्रौद्योगिकी एवं विकास के क्षेत्र में दिया जाता है। एक है टाइलर पुरस्कार, ये भी पर्यावरण अध्ययन के क्षेत्र में दिया जाता है, तो ये भी आप याद रखेंगे टाइलर पुरस्कार, है ना। एक इंस्टीट्यूट है एनवायरमेंट से related, Indian Institute of Ecology and Environment, तो ये पूछा जाता है कहां पर है ये, ये पर्यावरण से संबंधित ही है, तो ये है दोस्तों नई दिल्ली यानी कि न्यू दिल्ली में। एक चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना हो गई थी, चेरनोबिल जगह है, जगह का नाम है चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना हुई थी, ये हुई थी 1986 में यूक्रेन में, है ना, तो ये भी आप याद रखेंगे। इसके अलावा विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है वो भी आपको पता होगा, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। दो प्रश्नों के जवाब आपको कमेंट सेक्शन में बताने हैं कि जो ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला है महाराष्ट्र के एक शिक्षक को, उनका नाम क्या है। पर्यावरण जो भी दिवस है, विश्व पर्यावरण दिवस, वो कब मनाया जाता है वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो दोस्तों पर्यावरण से संबंधित इंपॉर्टेंट चैप्टर था, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। इसको लाइक करना है, आपको शेयर करना है, और आपको ईवीएस, सीडीपी वगैरह के नोट्स चाहिए तो आप इस नंबर पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, वहां पर आपको नोट्स प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।